नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग GEOGRAPHY पोर्शन कवर कर रहे थे SSC JE और CHSL exam के लिए। तो देखिए प्रीवियस क्लास में मैंने आपको वर्ल्ड GEOGRAPHY के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके थे, जैसे मेजर ओशियंस हो गए, सीज हो गए, इसके अलावा जो डेजर्ट्स, ग्रासलैंड और जो स्ट्रेट्स थे, तो वो हमने देखा था। तो आज जो है हम लोग ये आपका जैसे कि लास्ट पोर्शन आपका होगा, लास्ट टॉपिक होगा GEOGRAPHY का, हमने सारा टॉपिक आपका कंप्लीट करा दिया है। तो आप लोग को जितने भी टॉपिक्स हमने कराए हुए हैं तो उसका जो है प्लेलिस्ट अलग से मिल जाएगा और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा इसका, तो आप लोग सारे वीडियो को देख सकते हैं वहाँ से जाके। और Pdf भी हमने इसका पूरा कंप्लीट ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका मिल जाएगा। और इसके पहले जितने भी हमने सब्जेक्ट्स कवर किए हुए हैं, जैसे ECONOMICS हो गया, BIOLOGY हो गया और साथ में CHEMISTRY भी जो हमने आपको कराया हुआ है, तो उन सभी का प्लेलिस्ट जो है हमने क्रिएट कर दिया, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा और साथ में Pdf का भी लिंक जो है आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से जाके आप लोग Pdf को आप लोग बाई कर सकते हैं और आप लोग स्टडी करते रहिए। हमारा टारगेट है कि आपका जो है पूरा कंप्लीट जनरल स्टडी का पोर्शन आपका हम करा देंगे एग्जाम से पहले। और इसके बाद जो है GEOGRAPHY, जैसे कि आपका ये आपका लास्ट टॉपिक है, तो इसके बाद हम लोग पॉलिटी का सेशन स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का जो आज का जो टॉपिक है। तो आज जो है हम लोग EARTHQUAKE के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए EARTHQUAKE को हिंदी में हम लोग जैसे इसको भूकंप बोलते हैं। तो EARTHQUAKE जो है तो ये जो है ग्राउंड का एक वायलेंट शेकिंग होता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि ग्राउंड में जो है एक बहुत ही ज़ोरदार झटका लगता है, यानी कि जो हिलने लगता है एक तरीके से, तो ये जो है ग्राउंड का एक वायलेंट शेकिंग होता है। और ये जो फिनोमिना है ये अर्थ क्रस्ट के मूवमेंट के चलते होती है या फिर जो वोल्केनिक एक्शन जो होती है तो उन सभी के चलते ये होती है। अब ये जो मूवमेंट होते हैं तो इसके चलते जो है लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है रिलीज करते हैं, जहाँ से भी ये फॉल्ट होती है, और इसी के चलते जो है जो, जो शेकिंग होती है ग्राउंड का। तो अब देखिए यहाँ पे जैसे बहुत सारे टर्म्स होते हैं इनसे रिलेटेड जो कि आपको यहाँ पे समझना ज़रूरी है। अब देखिए इसमें जो मेन एक पॉइंट होता है जिसको कि हम लोग यहाँ पे उसको फोकस बोलते हैं, या उसको हाइपोसेंटर या फिर सिस्मिक फोकस बोलते हैं। तो ये वो पॉइंट होता है अर्थ क्रस्ट के अंदर में जहाँ से जो है EARTHQUAKE ओरिजिनेट करता है। तो यहाँ पे आप जैसे फोकस को आप देख सकते हैं, तो ये पॉइंट होता है कि जहाँ से जो है अर्थ क्रस्ट के अंदर में, मतलब कि जहाँ से EARTHQUAKE जो है यानी कि भूकंप जो है ओरिजिनेट करेगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग फोकस बोलेंगे या हाइपोसेंटर बोलेंगे या फिर सिस्मिक फोकस बोलेंगे। तो ये छोटा-छोटा टर्म आपसे है जो कि आपसे पूछा जाता है। फिर उसके बाद देखिए इसी के वर्टिकली में जो एक पॉइंट आपका होता है, सीधा इसका वर्टिकली एक पॉइंट ऊपर में होगा, इसको बोलते हैं हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं हम लोग। तो यानी कि वो पॉइंट जो कि फोकस से सीधा ये वर्टिकल पॉइंट होगा अर्थ सरफेस में, ये आपका जैसे पॉइंट फिगर में आप देख सकते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग एपिसेंटर बोलते हैं हम लोग। और यहीं पे जो है एपिसेंटर में ही जो इंटेंसिटी होता है EARTHQUAKE का वो सबसे ज़्यादा होती है। और इसके बाद फिर जैसे एपिसेंटर आपका है तो इसके इधर इधर जो है इंटेंसिटी जो होगा भूकंप का वो डिक्रीज करता जाएगा जब आप इधर आप मूव करते जाइएगा एपिसेंटर से। तो, तो यहाँ पे मेन पॉइंट आपका क्या रहा है यहाँ पे कि भूकंप जैसे आपका ओरिजिनेट होता है तो वो आपका जैसे फोकस है यहाँ पे होगा और इसके इंटेंसिटी कहाँ पे होगी तो एपिसेंटर में। और अगर हम इधर उधर बढ़ते जाएँगे इसके मूवमेंट करेंगे तो जो है इंटेंसिटी EARTHQUAKE का वो डिक्रीज करता जाएगा।
अब देखिए जो earthquake जो है जो ओरिजिनेट करता है लिथोस्फीयर में, तो यहाँ से जो वेव्स जो निकलते हैं इसके, तो ये जो है डिफरेंट सिस्मिक जोन्स में प्रोपेगेट करते जाते हैं। तो इसी को earthquake वेव्स भी जैसे ये बोलते हैं हम लोग यहाँ पे। अब देखिए इस तरीके से बहुत सारे सिस्मोग्राफिक स्टेशंस होते हैं, यानी कि नेटवर्क्स होते हैं, बैठाए जाते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में, जो कि डेली जो है वो रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि जो earthquake जहाँ भी आते हैं तो इन सभी को रिकॉर्ड करते हैं। तो इसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम लोग सिस्मोग्राफ बोलते हैं। तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि earthquake को मेजर करेगा। तो इस तरीके से बहुत सारे जो है नेटवर्क, जो सिस्मोग्राफिक नेटवर्क्स बनाए जाते हैं पूरे दुनिया में। अब यहाँ पे देखिए जो सिस्मोग्राफ आपका है तो इसके अंदर में एक रजिस्टर स्केल रहता है जो कि भूकंप को स्केल को ये मापता है। तो ये यानी कि स्केल जो रहता है तो ये earthquake का मैग्नीट्यूड कितना है उसका, यानी कि तीव्रता कितना है, तो उसको ये मेजर करेगा। अब इसमें देखिए जो मैग्नीट्यूड जो रहता है इसका, तो उसको जो एक्सप्रेस करते हैं हम लोग ये एब्सोल्यूट नंबर में रहता है, इसका रेंज होता है वन से लेकर टेन तक। अब इसमें देखिए अगर रेंज अगर ज़्यादा है उसका, जैसे कि अगर मान लीजिए वन है तो उसके भूकंप जो है तीव्रता कम होगी, लेकिन अगर इसमें इंक्रीमेंट होता जाएगा तो उसकी तीव्रता जो है भूकंप का वो बढ़ता ही जाता है। अब इसमें मान लीजिए कि अगर एक होल नंबर में इंक्रीमेंट होता है, जैसे अगर दो है तो दो से तीन हुआ, तो ये क्या इंडिकेट करता है रिक्टर स्केल का, इसका मतलब है कि जो भूकंप की जो तीव्रता है यानी कि जो पावर है earthquake का, वो जो है टेन टाइम्स इंक्रीमेंट हो चुका है पहले कंपैरिजन में। अगर छः से अगर सात हो जाता है तो मान लीजिए कि पहले जो जितने भी भूकंप था, मान जो भी उसकी जो भी पावर थी तो उसका दस गुना मल्टीपल हो जाता है एक रिक्टर स्केल के इंक्रीमेंट होने पे। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है आपका रिक्टर स्केल में पैमाना जो है इस तरीके से मापा जाता है इसके अंदर में, जिसकी रेंज होती है वन से लेकर टेन तक। तो I hope कि जितना चीज़ पॉइंट मैंने आपको बताया ये आप लोग समझे होंगे इसको। तो आइए हम लोग यहाँ पे earthquake वेव्स के बारे में स्टडी करते हैं। तो आप जानते हैं कि जैसे जो वेव्स जो होते हैं तो उसको हम लोग सिस्मोग्राफ में रिकॉर्ड करते हैं। तो जो सिस्मिक वेव्स जो होते हैं तो इसका फर्दर दो डिवीजन होता है इसका। तो पहला है BODY waves और दूसरा है SURFACE waves है। तो इसके ही फर्दर कैटेगरी होते हैं, जैसे BODY waves का एक होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो कि पी वेव्स के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा है ट्रांसवर्स वेव्स होते हैं जो कि एस वेव होते हैं, और वहीं दूसरा है SURFACE waves है। तो इसके भी फर्दर दो TYPES होते हैं, एक होता है रेले वेव्स और दूसरा होता है लव वेव्स। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके दोनों को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे BODY waves के बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए जो BODY waves जो होते हैं तो ये जब जनरेट जो होते हैं ये, तो वो अर्थ के हर एक डायरेक्शन में ये मूव करते हैं, और ये जो है उस तरीके से ये जनरेट होते हैं कि जैसे आप जानते हैं कि जैसे फोकस से जो एनर्जी रिलीज होती है तो उसी के चलते ये जनरेट होती है, और ये अर्थ के जो इंटीरियर है उसके, उसके अंदर में ये हर एक डायरेक्शन में ये मूव करते हैं। तो इसीलिए जो है इसका नाम BODY waves रखा गया है, क्योंकि ये अर्थ का जो इंटीरियर जो बॉडी मतलब कि अर्थ का जो इंटीरियर जो पोर्शन है तो उसके चा-, उसके हर एक डायरेक्शन में ये मूव करती है, तो इसी कारण से इसका नाम रखा गया है BODY waves है।
अब देखिए ये जो है अगर सरफेस पे कंपैरिजन में बात करें तो ये फास्टर होता है, यानी कि बहुत तेज़ी से ये ट्रेवल करते हैं। और जो सिस्मोग्राफिक जो स्टेशंस होता है जहाँ पे कि सिस्मोग्राफ होता है रिकॉर्ड करने के लिए, तो जो सबसे पहला जो वेव्स जो डिटेक्ट किया जाता है तो वो बॉडी वेव्स ही है। तो इस तरीके से क्वेश्चन यदि आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा वेव्स है कि जो फर्स्टली जो रिकॉर्ड किया जाता है सिस्मोग्राफ में, तो वो आपका बॉडी वेव्स हो जाएगा। तो यानी कि ये फ-, ये जो है पहले फर्स्ट यही डिटेक्ट होता है, उसके बाद फिर से और भी जो वेव्स होते हैं जैसे कि सरफेस वेव वो बाद में डिटेक्ट होते हैं। तो देखिए जो बॉडी वेव्स है तो इसके जैसे मैंने आपको बताया था कि दो टाइप्स होते हैं, एक जैसे आपका पी वेव्स हो गया और दूसरा इसका एस वेव्स है, इसको हम लोग सेकेंडरी वेव्स भी बोलते हैं हम लोग। तो प्राइमरी वेव्स जो है तो ये फास्टेस्ट बॉडी वेव्स होते हैं, यानी कि एस वेव्स के कंपैरिजन की बात करें यानी कि जो सेकेंडरी वेव्स है तो उसके ये लगभग उसके दुगना स्पीड से ये ट्रैवल करते हैं। और यही जो है सबसे पहला जो होता है कि यानी कि जो earthquake के साथ जो है ये रीच करता है। और इसमें देखिए इस जो, जो जो वेव्स होता है यानी कि जो प्राइमरी वेव्स है तो ये साउंड वेव्स के सिमिलर होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो साउंड वेव्स है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होता है, तो उसी के ये सिमिलर ही है, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया हुआ है लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, क्योंकि ये साउंड का जो प्रॉपर्टी होता है उसका सिमिलर है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्राइमरी वेव्स है यानी कि जो पी वेव्स है तो वो उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, तो ये जैसे कि लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होता है और साउंड के कंपैरिजन में ये सिमिलर है। और वहीं देखिए जो सेकेंडरी वेव्स है तो ये जो है जैसे अर्थ सरफेस पे जब पहुंचती है तो ये कुछ टाइम लैग के बाद पहुंचती है, यानी कि सबसे पहले प्राइमरी वेव्स आएगा उसके बाद फिर सेकेंडरी वेव्स आएगा। और ये जो है स्लोअर होते हैं प्राइमरी वेव्स के कंपैरिजन में, और ये होता है ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स नेचर होते हैं ये। तो अगर दोनों में प्रॉपर्टीज डिफरेंस अगर दोनों में पूछा जाए तो वो जैसे प्राइमरी वेव्स आपका लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होता है और बाकी जो सेकेंडरी वेव्स है तो ये जो है ट्रांसवर्स वेव्स होते हैं। तो मेजरली यही डिफरेंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। और वहीं पे देखिए जो सरफेस वेव्स है, तो देखिए जो सरफेस वेव्स है तो ये जो है उत्पन्न होते हैं यानी कि जो आपका बॉडी वेव्स था उसी से ही। तो जब बॉडी वेव्स जब ये इंटरेक्ट करता है और जो सरफेस पे जो रॉक्स होते हैं और रॉक से जब ये इंटरेक्ट करते हैं उससे, तो एक नया सेट ऑफ वेव्स जो है जनरेट होता है, जिसको कि हम लोग सरफेस वेव्स बोलते हैं हम लोग। और ये देखिए जैसे अर्थ सरफेस पे मूव करते हैं तो इसीलिए इनको हम लोग बोलते हैं सरफेस वेव्स। तो ये इस तरीके के वेव्स होंगे कि जो कि अर्थ सरफेस पे ये मूव करेंगे। और इनको देखिए बहुत ही डैमेजिंग भी इनको कंसिडर किया जाता है, क्योंकि यही जो है ज़्यादा तबाही मचाते हैं ये, क्योंकि बॉडी वेव्स जो होता है तो वो तो जैसे फोकस है वो एनर्जी जब रिलीज होती है तो उनसे ये जनरेट होते हैं बॉडी वेव्स। लेकिन बॉडी वेव्स जब ये सरफेस रॉक से टकराते हैं तो इसी से ही जो है सरफेस वेव्स की जो है फिर से यहाँ से क्या होता है जनरेशन होती है। तो इस तरीके से जो मोस्ट डैमेजिंग जो होता है तो वो होगा सरफेस वेव्स होगा। तो इसका ही फर्दर देखिए दो टाइप, दो टाइप्स होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, एक होता है लव वेव्स और दूसरा होता है रेले वेव्स होता है।
तो ये जो लव वेव्स होते हैं तो ये इस तरह के ये SURFACE WAVES होते हैं, तो ये हॉरिजॉन्टल शिफ्टिंग करते हैं अर्थ का। जब EARTHQUAKE आती है तो अर्थ में आप देखिएगा वहाँ पे तो उसमें हॉरिजॉन्टल शिफ्टिंग होगी, जैसा कि आप फिगर में यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल शिफ्टिंग होती है जब EARTHQUAKE आती है तो। और अगर हम कंपैरिजन करते हैं बॉडी वेव्स में, बॉडी वेव्स के कंपैरिजन में तो ये स्लोअर होते हैं, और उसके साथ साथ में रेले वेव्स के कंपैरिजन में ये लेकिन फास्टर होते हैं। तो ये दोनों चीज़ कंपैरिजन आपको समझना होगा। और वहीं पे रेले वेव्स की बात करते हैं तो देखिए जो रेले वेव्स जो होते हैं तो ये एक elliptical motion follow, elliptical motion follow करते हैं, जैसा कि आप फिगर में आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से जो है ये मूव करते हैं। तो रेले वेव्स जो है तो ये एक तरीके का ये रोल करते हुए जाते हैं ग्राउंड में, जैसे कि आप यहाँ पे देखते हैं फिगर में, जैसे जो वेव जो होता है वो रोल करता है, यानी कि जो ओशियन या लेक्स में आप जो वेव देखते हैं जिस तरीके से वो रोल करता है, तो उसी तरीके से रेले वेव्स भी रोल करते हुए ये आते हैं। तो I hope कि इतना दोनों चीज़ कंपैरिजन जो मैंने आपको बताया हुआ है ये चीज़ आपको अब समझ में आ गया होगा। तो इतना EARTHQUAKE से रिलेटेड जो है आपका काफ़ी रहेगा थ्योरी के लिए। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला क्वेश्चन है कि how many seismic stations are required to locate the epicentre of an earthquake. तो देखिए EARTHQUAKE के जो एपिसेंटर होता है तो उसको लोकेट करने के लिए कितने सिस्मिक स्टेशंस की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन ए थ्री हो जाएगा। तो एपिसेंटर को लोकेट करने के लिए थ्री सिस्मिक स्टेशंस की रिक्वायरमेंट होती है। तो एपिसेंटर क्या होता है, तो ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था। आप जानते हैं कि जो, अ, जो पॉइंट होता है यानी कि जो फोकस होता है वो पॉइंट होता है जहाँ पे EARTHQUAKE जो है ओरिजिनेट होती है, और उसके जस्ट एबव में यानी कि वर्टिकल पोजीशन पे यदि बात करते हैं तो उसके जस्ट एबव में जो वर्टिकल पॉइंट होता है जो कि अर्थ सरफेस पे, उसको बोलते हैं हम लोग एपिसेंटर, जहाँ पे जो इंटेंसिटी होती है EARTHQUAKE का वो सबसे ज़्यादा होती है। और वहीं से जो EARTHQUAKE की इंटेंसिटी जो होती है वो अगर अगल बगल हम मूव करेंगे तो वो डिक्रीज करते जाती है। तो एपिसेंटर वो पॉइंट होता है कि जहाँ पे इंटेंसिटी EARTHQUAKE का सबसे ज़्यादा होती है। तो इसी को लोकेट करना ही जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। इसी के चलते जो है तीव्रता जो है ये मापा जाता है कि कितना जो है इंटेंसिटी कितना तीव्र है उसकी। तो इसीलिए जो है साइंटिस्ट लोग जो होते हैं कि वो अपना सिस्मिक स्टेशन इंस्टॉल किए हुए रहते हैं। तो उसको जैसे डिटेक्ट करने के लिए कि तीव्रता जहाँ पे कहाँ पे कितने ज़्यादा है, तो उसके लिए जो है थ्री एटलीस्ट स्टेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो यही चीज़ इसमें आपसे पूछा गया था। तो आप लोग सारे टर्म को अच्छे से यहाँ पे याद रखना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि with reference to the interior of the earth and the earthquake consider the following statement. तो यहाँ पे इंटीरियर, अर्थ के इंटीरियर में या फिर जो EARTHQUAKE से रिलेटेड जो टर्म आपका कुछ दिया हुआ है, आपको इसमें से बताना है स्टेटमेंट कौन सा क्या है। तो इसमें पहला दिया हुआ है कि the earth crust is brittle in nature. तो अर्थ क्रस्ट जो है वो ब्रिटल नेचर का होता है। तो ये देखिए स्टेटमेंट जो है ये आपका सही दिया हुआ है, क्योंकि देखिए जो अर्थ क्रस्ट जो है तो वो ब्रिटल नेचर का होता है और वो ब्रेक भी कर सकता है। और आप जानते भी हैं कि जितने भी कॉन्टिनेंट जो फॉर्मेशन हुआ है तो वो बहुत सारे प्लेट्स के टूटने से हुए हैं। तो आप जानते हैं कि बहुत सारे मेजर प्लेट्स और सेवरल माइनर प्लेट्स हैं। तो ये किसके चलते, जब EARTH क्रस्ट जैसे ये ब्रिटल है यानी कि ये ब्रेक किया हुआ तभी तो ये हुआ है। तो अर्थ क्रस्ट जो है ये ब्रिटल नेचर का है। तो ये स्टेटमेंट आपका सही है।
फिर दूसरा देखिए कि the direction of vibration of S waves is parallel to the wave direction. तो ये स्टेटमेंट आपको रॉन्ग दिया हुआ है, क्योंकि देखिए जो एस वेव्स का जो डायरेक्शन यानी कि जो उसके वाइब्रेशन का जो डायरेक्शन होता है वेव डायरेक्शन के, तो वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करता है, पैरेलल में मूव नहीं करता है। तो ये आपका स्टेटमेंट रॉन्ग दिया हुआ है। तो ये चीज़ मैंने आपको प्रॉपर्टी बताया भी था इसका कि जो एस वेव्स होता है तो ये ट्रांसवर्स वेव्स होते हैं, क्योंकि ये जो है जिस डायरेक्शन में जैसे कि वेव जो मूव करता है तो उसके जो वाइब्रेशन जो होती है इससे वो उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करती है। फिर अगला देखिए इसमें दिया आपका कि surface waves are considered to be the most damaging waves. तो जो SURFACE WAVES होते हैं तो ये बहुत ही डैमेजिंग वेव्स होते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट आपका सही है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो SURFACE WAVES है तो ये बॉडी वेव्स के चलते ही ओरिजिनेट होती है, यानी कि जो बॉडी वेव जब अर्थ, अर्थ क्रस्ट के जो, जो वहाँ पे जो रॉक्स होते हैं उनसे जब आके ये वहाँ पे जाके ये टकराते हैं तो उसके चलते SURFACE WAVES के जनरेट होती है, जो कि ये मोस्ट डैमेजिंग वेव्स होते हैं। तो इस तरीके से इसमें आपका ऑप्शन थ्री जो, जो स्टेटमेंट थ्री आपका वो भी सही है। तो इसमें आपका ऑप्शन टू गलत है, वन और थ्री सही है। तो देखिए कौन सा आपका इसमें से क्वेश्चन पूछा गया था कि स्टेटमेंट करेक्ट है, तो वन एंड थ्री ओनली आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी जो है आपका सही हो जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पे देखिए जो आपका GEOGRAPHY का जितना भी पूरा पोर्शन था आपका, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वो आपका फिनिश हो चुका है। जितने भी टॉपिक्स आपके थे इंडियन GEOGRAPHY, वर्ल्ड GEOGRAPHY से, तो हमने पूरा कंप्लीट जो है कवर करा दिया है। तो आपको कैसा लगा ये सारे लेक्चर्स आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमने देखिए GEOGRAPHY का Pdf ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर दिया, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और आप लोग पढ़ते रहिए। हम इसी तरीके से बाकी रिमेनिंग सब्जेक्ट और कवर हम आपका करा देंगे। तो जो नेक्स्ट सेशन आपका रहेगा तो उसमें हम लोग पॉलिटी जो है स्टार्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना।